ओम शान्ति आज 14 फर्वरे 2022 आज की साकार मुल्ली रंगीन बड़े बड़े अक्षरों में पड़े सुने और मन्थन करे। मीठा मीठा बाबा कहते मीठे बच्चे सेंसीबुल बन चलते फिरते जहां भी सेवा हो करते रहा। बाब का परिचे देने जो भी मिले उसको बाब का परिचे दो सर्विस का शौक रखो। प्रशन बच्चों की बुद्धी में कौन सी बात आ जाए तो अपना सब कुछ सफल कर सकते हैं। समझ में आ जाएं। समझ में आ जाएं। कौन सी बात समझ में आ जाएं। और रामा एकुरेट है। और अब घर क्या क्या लेके जाना है। कुछ भी नहीं लेके। आब यह सब जो इन आखों से दिखाई दी रहा है। यह सारा का सारा खत्म होने वाला है। दो कना देने से बात द्वारा महल मिल सकता है। जो कुछ भी मेरे पास दिखाई दे रहा है। वो सारा खत्म होने वाला है। और यदि दो कना बाब को दे दिया। तो महल मिल सकता है। जिनकी बुद्धी में यह बात आ जाती है। वे अपना सब कुछ इश्वरिय कार्य में सफल कर लेते है। गरीब ही बली आर जाते हैं। अमिर सोता है कहीं बिमार हो गया। कोई दुख आ गया। कोई कस्ट आ गया। तो क्या करूँगा। बाप दाता है वे तुम को स्वर्ग की बाशाही देता। लेता नहीं। लेता कुछ भी नहीं। उसको चाहिए भी नहीं। लेकर करेगा भी क्या। क्या करेगा। कौन में से बच्चे जिसको दे। एक दूसरे को दे। क्यूं दे। आप से लेके। क्यों किसी और बच्चे को दे। बाबा लेता नहीं। ये लाइन बुद्धी के अंदर बहुत अच्छी तरह स्पस्टर है। कणा देने का मतलब है कि आप मेरे डारेक्शन अनुसार अपने धन को यूज करेंगे तो जिन आत्माओं को खुशी मिलेगी, सुख मिलेगा, वो आत्माएं आपके प्रती उस खुशी को देने के निमित बनेगे। यदि आपने धन खर्च नहीं किया, किसी को सुख नहीं मिला, तो आपका पार्ट है। तरीका बता दिया, आप दुसरों को सुख दोगे तो वो भी तुम्हें सुख देंगे। गीत, प्रितम आन मिलो, ओम शाक्ति, प्रितिमाई, कोने प्रितिमाई, प्रितमाई, अर्थात, भक्तियां, अर्थात, भक्तियों को और क्या कहते हैं, जो भी भक्ति करने वाले हैं, सब भक्ति करने वाले हों कहते हैं, दुलहनिया, सजनिया, प्रितमाई, भक्तिया, दुलहनिया, सजनिया, ब्राइट्स, भक्तियां प्रीतम वा साजन को बुलाती है परमात्मा को साजन को बुलाती है पुरुष और इस्त्री सब मिलकर बुलाते हैं यह नहीं कि सरफ इस्त्रिया बुलाती है पुरुष हो तो चाहिए इस्त्री हो सब बुलाते हैं कितने धेरों के धेर है बुलाते रहते हैं छेना धोलक ले करके तो इससे सिध है बुलाते रहते हैं इससे सिध है जरूर प्रीतमाओं का कोई प्रीतम है जिसको बुला रहे हैं सारे एक को ये बुला रहे हैं नाम उन्होंने अलग-अलग रखे हैं, बुला तो सब एक कोई रहे हैं, है परम पिता, परमात्मा आओ, चाहे वो मस्जिद में जोर से बुला रहा है, तो भी उस खुदा को बुला रहा है, उस इश्वर को बुला रहा है, यदि कोई प्रियर कर रहा है किचर्ची के अंदर, तो वो भी उसी को बुला रहा है चाये मंदिर हो तो चाये गुर्द्वारा हो तो चाये कोई धार्मिक्स्तान हो बुला तो सारे के सारे परम पिता परम आत्मा को रहे हैं के आओ ये पतित पावन आओ लिबरेटर गाइड आओ शब्द कैसे भी हो बुला परमात्मा केते हैं मुझे रहे हैं हम आपको बहुत याद करते हैं परमात्मा से करते हैं हम आपको बहुत याद करते हैं यादगार तो बूतो के बनाते हैं अब वे सब मनुशों के यादगार जितने भी दुनिया में यादगार बनाए गए चाहे वो चर्चिस बनाए जाए चाहे मंदिर बनाए जाए चाहे गुरद्वारे बनाए जाए चाहे मस्जिद बनाए जाए चाहे कुछ भी बनाए जाए वो किसके बनाए जाते हैं सब देधारियों ऐसे भी बहुत हैं जो लक्षमी नारायन, राम, सीता, आदी देवताओं को याद करते हैं क्यों क्यों याद करते हैं क्योंकि मनुष्य से वो देवताओं उंच हैं मनुष्य से वो देवताओं उंच हैं, तब तो मनुष्य देवताओं की पुजा करते हैं, नंबर वार उंच और नीच तो हैं सारे देवी देवता बराबर तो है नहीं, कोई देवता बड़ा तो कोई देवता छोटा, कब बने थे ये उन विचारों को पता ही नहीं किसने बनाया था ये पता ही नहीं कैसे बनाया था ये पता ही ये तो सब जानते हैं कि उच्टे उच्ट भगवान को ही कहा जाता है फिर ब्रह्मा विश्णु शंकर फिर ब्रह्मा और जगत अंबा कितना लाइन के लिए तीन बिंदिया मैं बहुत टाहिम से चितर पर सोचता था कि बाबा ने ये तीन बिंदिया पहले क्यों लगवाई उपर में शिव बाबा फिर उसके नीचे तीन बिंदिया फिर उसके नीचे दो बिंदिया क्यों लगवाई कभी समझ में नहीं आता था अभी उस दिनों से समझ में आने लगा है कि ये तीन बिंदियां बाबा ने सुक्षम वतन धारी, वतन वासी, ब्रह्मा, विश्नु, शंकर का यादगार के रूप में लगाया था और देखिए कि कितनी कमाल की बात है जो किर्षन जनम वाला चितर देखा है अपने जिसमें किर्षन बच्चे पालना कर रहा है माबाप के पालना ले रहा है, गुरू के पास पढ़ रहा है, याद आ रहा है चितर ऐसा नहीं आ रहा है, जिसमें दिखाया है कि गीता माता है और किर्षन बच्चा है बीच में एक बीज रखा है उसमें से दो पत्ते निकाले हैं राधा और ग्रिश्ट यह चित्र क्या कमाल की बात सिद्ध करता है कि वो दो आत्माएं सबसे पहले शिव बाबा से बिचड़ती आती दो आत्माएं तीन नहीं तीन आत्माएं नहीं दिखाई तीन बिंदिया दिखाई पर तू तीन आत्माएं नहीं दिखाई यह बहुत बहुत जो है न समझने वाली है क्योंकि बाबा नी जो चित्र बनवाए हैं बड़े गुई राज से बनवाए है उन राज को समझना ही सबसे बड़ी बात है मुख्य वे हैं ये तो सिर्फ बच्चों की ही बुद्धी में है कि उचे ते उचा बाप द्वारा हमको उचे ते उचा वर्षा मिलता है परंतु उस बाप को जानते ही नहीं जब बाप आए तब ही आकर अपना परिचे दे बाप कहते हैं मैं तुम बच्चों के सिवाए और कोई से मिल नहीं सकता हूँ बाप आते हैं कहते हैं महात्मा जी से मिलें यहां तो वे बात ही नहीं यहां बाप और बच्चों का तेलुक है कोई बाकी कोई का कुछ काम है तो और बात है बाप मुरली भी बच्चों के आगे ही चलाते हैं परदस्नी में भी तुम सिद कर बतलाते हो कि सब का वे फादा है वो लोग तो कहते हैं ये वे नाम रूप से न्यारा है तुम बतलाते हो उनका नाम भी है उनका नाम भी है रूप भी है तो देश भी है चित्र भी हैं उनको बुलाते भी हैं तो जैसे आत्माएं आती हैं वैसे परमात्मा भी आते हैं शेव के मंदिर में भी बैल दिखाते हैं उसको नंदीगर्ण कहते हैं तो इससे सिद्ध है कि शेव परमात्मा आते हैं फिर क्यों कहते हैं वे आही नहीं सकते बहिए जब तुम बुला रहे हो पहली बात फिर उनके आपने यादगार बना रखे हैं वो आया था आता है तब ही तो आप उसको बुलाते भी हो फिर कहते हैं वो कैसे आ सकता है वो कैसे आ सकता है तुमारे पास हो आई नहीं सकते मनुशे कितने बुद्धू है दिखाते हैं बयल की ब्रिकुटी में शिव बयल के ब्रिकुटी में बिंदी लगाएंगे कहेंगे यहां शिव परमातमा भी बराबर ब्रिकुटी के बीच में रहते कहते हैं मैं भी आकर जा तुम्हारी आत्मा ब्रिकुटी में बैठी है मैं उसकी पास आकर बैठ जाता हूँ बगवान को भी आना होगा तो जरूर ब्रिकुटी के बीच में ही आएगा और कहां कहा जाएगा वहीं से तो सारे स्रीर को कंट्रोल करेगा वहीं से तो संदेश देगा अब परदशनी में तुम ये भी समझा सकते हो नंदी गण किसको कहा जाता है बाब कहते हैं मैं बच्चों को ही समझाता हूँ मनुशे कहते हैं गौड फादर पर तु फादर का नाम क्या है? तो कोई बतलाई नहीं से लोग एक फादर का नाम तो फोरण सुनाएंगे शिव बाबा के नाम भी धेर रख दिये हैं वास्तों में नाम तो एक ही होना चाहिए क्या-क्या नाम रख दिये? बुद्टेश्वार, सिद्देश्वार, घंतेश्वार, पापकटेश्वार दुनिया बर्ख के नाम जो है ना उसके राक दिये? जैसा उनकी समझ में आया रुद्र बापी इन सब बातों की रोशनी देते हैं मुनुश्य तो इस समय तुछ बुद्धी बन गए हैं क्या बन गए हैं? एक दम तुछ बुद्धी बन गए हैं अलफ को नहीं समझ अलफ मना अलफ मना अल्ह अलफ मना आत्मा अलफ मना अल्ह आसे आत्मा आसे अल्ह और पैसे परमात्मा पैसे बाबा वेद शास्तरादी पढ़ना ये है भक्ति मारत किताबे पढ़ना धार में गरंत पढ़ना ये सब क्या है? ये है भक्ती मार्ग समझते हैं भक्ती से भगवान मिलेगा भक्त भी मुनुश्य ठेरे उन्हों को भगवान मिलना तो जरूर है पर तो कब मिलेगा परंतु कब मिलेगा ये किसी को भी ये किसी को भी पता भक्ती मार्ग में किसको साक्षात कारुआ समझते हैं बस बस भगवान मिल गया साक्षाद कार हो गया जलक मिल गई बस समझते भगवान मिल गया मेरा काम पुरा हो गया इससे मुक्ति को पा लिया क्योंकि भगवान जब मिलते हैं तो मुक्ति ही देता क्योंकि नियम है जब भगवान मिलेगा तो मुक्ती मिलेगी वो सिर्फ जलक देखने को समझते हैं कि हमें भगवान मिल गया अब हमें मुक्ती मिल गई नहीं वो भगवान नहीं मिला वो स्वपना देखा चाहे वो दिवा स्वपन हो तो चाहे वो रात्री वाला स्वपन हो आखे बंद करके देखा गया सपना हो या आखे खोल करके देखा गया सपना हो वे है सब को मुक्ती और जीवन मुक्ती देने वाला दाता पतितों को पावन बनाने वाला दुख हरता सुक करता बाप तो है ही दाता दो कणे के बदले में महल दे देते हैं और सारे स्वरक की बाशाई दे देते हैं बाबा कहते हैं और सब कुछ खतम होने वाला है इस कार्ण इस कार्य में लगा कर सफल कर लो तुमको रिटर्न भविश्य में मिलेगा सवकार कोई बाप को पा नहीं सकते, बलिहार जा नहीं सकते, गरी बच्चे ही बलिहार जाते हैं, अगर कोई सेंसीबल हो तो रास्ते चलते भी सिवा कर समझदार हो न? तो चलते, फिरते, उठते, बैठते, खाते, पीते, 24 गंते सेवा कर सकता है सोचने की जरूत नहीं है कि मैं सेवा कर रहा हूँ क्या सोचना है मुझे accurate बाबा की direction पर चलना बस आप बाबा की direction पर चलते चलो जो भी आपके संबंद संपर्क में आएगा उसको अपने आप समझ में आता आपको कुछ करने की जरूत नहीं बस सिरफ एक बात बुद्धी में रहे कि ये सब आत्माई मेरे बाब के बच्चे हैं इनको भी हक बाब से मिलना चाहिए चलते चलते पहले किसका मित्र बन जाना चाहिए योग जामें हम बैठते हैं गाड़ी में बैठेंगे बस में बैठेंगे कहीं भी बैठेंगे गली में जाके बैठेंगे अजनभी से मिलेंगे कोई भी मिल गया हाँ जी क्या नाम है कहां से आए हो क्या करते हो यह वो दोस्ती बनाते हैं न ऐसे ही दोस्ती बनाओ और दोस्ती बनाने के बाद उनको बता दो तेरा बाप और मेरा बाप तो एक है बताते हैं वो अच्छा तेरा गाम तो मेरे गाम के बिलकुल पास है हम तो एक ही एक ही इलाके के हैं तो पड़ा पड़ दोस्ती बनाना शुरू कर देते हैं तो सीधा सट्रा मारो उसके उपर कि तेरा बाप और मेरा बाप तो एक है हम तो एक ही घर से आई हैं हम तो भाई भाई हैं हम तो पक्के दोस्त हैं पक्के मित्र हैं फटा फट उनके साथ क्या बनाओ दोस्ती बना लो बस फिर शुरू हो जाओ जो जो उसको नहीं पता उसे बताते जाओ ठेने कोई बात जाओ पर काता ठेक्ट में तरह कोड़े हो डरी जाओ जाओ होगा है कोट्ये प्रीचल नियू सब्समें के सारे मुस्लान कुरी एंडुस्तान में बड़े बड़े सहब करें जैनुस्ति कर रहें रोट बाट करें आपको ने चुनों को बंद करते आड़े ओजो ने यही समझाना है उन बिचारों को जब तक उनको समझ में नहीं आएगा तब तक वो ऐसी बात करेंगे जब उनको समझ में आजाएगा कि हम सब का बाप एक है तब तब तक जवर्दल गन्यामा है पर उनको समझेंगे जितने समय तक उन्होंने जितने हाथ काटने है वो तो कर्मों का हिसाब तो बराबर करेंगे ना जब तक गुसा नहीं आएगा तो वो हिसाब बराबर कैसे होगा वही एक चीज है हिंदु में एक खिशी नंबर दा है जलते चलते पहले उनको अपना मित्र बनाओ वो तो दुश्मन बना के बात करेंगे ना पहले हमने उनको अपना मित्र बनाना है मित्र बन जाना चाहिए फिर बैठ कर ग्यान सुनाना चाहिए ग्यान बिलकुल ही सायज है ये नी सुनाया उनको वो तेड़ावला ग्यान सुनाया सिर्फ पूछो सिर्फ उनसे पूछो बाशन करना नहीं शुरू कर दो कि परमपिता परमात्मा का कब नाम सुना कितना first class बात है परमपिता कहने से वे सब का बाप हो जाता है सब का वह भी मानेंगे कि सब का बाप हो जाता है जैसे बिच्चू नर्म चीज देखेगी, तो डंक मारेगी न, तुम भी यही धंदा करो, सब को राज यूग भी सिखाओ, तो सत्यूग में प्रिंस प्रिंसेज बनेंगे, वहां तुम को गोरे बच्चे मिलेंगे, तो ये समझ आना है, कि बाप से वर्षा लेना है, इसमें सारी बुद्धी की बात है, बाकी साक्षादकार तो कौमन बात है, किसको कैसे, वे भी एम अबजेक्ट बतलाने के लिए, शुरू शुरू में जो बाबा के पास आए, उनको ध्यान में जाकर साक्षादकार हुए, जैसे ब्रमा बाबा को विष्ण का साक्षादकार हुआ, बाकियों को कृष्ण का साक्षादकार हुआ, तो उनको उनका लक्षे बताने के लिए, कि तुम यहां आए हो या भगवान तुम से मिल रहा है तुम्हें क्या से क्या बनाने के दिए बाप कहते हैं तो मुझे याद करेंगे और पवित्र रहेंगे तो ऐसा पद पाएंगे ऐसा पद लक्षमी नारायन जैसा एकठे रहकर पद पाना ये बड़ी मंजिल है और संग तूट जाए एक संग जुट जाए इसमें ही मेहनत है सन्यासी तो सब कुछ छोड़कर चले जाते हैं यहां तो एकठे रहकर बुद्धी में रखना है ये पुरानी दुनिया खत्म हुई पड़ी है हमको वापस जाना है फिर हम स्वर्ग में जाकर राज्य करेंगे आप पुरानी दुनिया का विनाश तो होना ही है ये बुद्धी में रख पुरुशार्थ करना है आठ घंटा इस याद की सर्विस में रहो कोई कहते हैं ये कैसे हो सकेगा बक्ती मार्ग में जो कृष्ण के भगत हैं वे भी सब तरफ से बुद्धी को हटाए एक कृष्ण को ही याद करते होंगे कोई राम का भगत है अच्छा राम को याद करो राम की राजधानी को याद करो सो भी जाब निरंतर याद करें तब अंतमती सोगती होगी राम को याद करके राम की राजधानी में जाए ये भी मेहनत है ऐसी मेहनत सिख लाने वाला कोई है नहीं शलोक भी है अंत काल जो इस्तरी सिवरे फिर फिर वैश्या बने अगर कोई सन्यासी है गुरू है उनको भी याद करना पड़े तो अंतमति सोगति हो पहले कहा पहले पुछओ कहा जाना चाते हो वापस तो जाना है वापस तो जाना है पर तो कहाँ क्योंकि भक्ति से ताकत नहीं मिलती है जो एक से बुद्धी लगा सके शर्व शक्ति मान तो एक परम पिता परम आत्मा ही है ना उनका ही पाठ नूंदा हुआ है उंचे ते उंचा बाप है उनको याद करो तो उनके देश में जाएंगे सन्यासियों को तो देवता भी नहीं कह सकते वे तो आते ही द्वापुर से हैं भागवान स्वयम जाक आकर कहते हैं मुझे याद करो और स्रिष्टी चक्र पर भी समझाते हैं जिससे तुम चक्रवर्ती राजा बन जाएंगे ये ज्ञान बाप ही समझाते हैं चित्रों पर तुम समझा सकते हो उंचे ते उंच है निराकार शिव परमात्मा वे है मूल वत्तन में वो कहा है परमधाम में वो तो वे भी उंचे ते उंचा है हम देवताएं भी वहाँ ही रहते हैं सुक्षम वत्तन में सुक्षम देवताएं रहते हैं वहाँ स्रिष्टी का चक्र है नहीं इलाइन नोट रखने वाली है वहाँ स्रिष्टी चाकर नहीं है वो केवल संकल्प की दुनिया है वहाँ कोई होता फिर नीचे आओ तो लक्ष्मी नारेन के मंदिर में सबसे जास्ती भाव का है जगत अंबा जगत पिता के मंदिर में इतना नहीं जगत अंबा का तो बिलकुल साधार्न मंदिर है तुम लक्ष्मी का भी मंदिर देखो जगत अंबा का भी मंदिर देखो तो रात दिन का फर्क है मनुश्यों को ये पता ही नहीं के जगत अंबा ही लक्ष्मी बनती पता ही नहीं है तुम जानते हो ये भी अति साधार्न है तो इनके मंदर भी अति साधार्न है कौन ब्रह्मा अति साधार्न है तो इनके मंदर भी अति साधार्न बनाए जाते हैं जगत अंबा को कहां काली भी बनाते हैं अब तुम जानते हो संगम पर राज योग सीख कर बविशे में कितने शोबनेक स्री लक्ष्मी, स्री नारायन बनते हैं, लिखा हुआ भी है ब्रह्मा द्वारा स्थापना सो तो ज्यान से ही होती है ना, बाकी कोई गव के मुख से अमरत आदी की कोई बात ही नहीं कृष्ण का भी संगम पर बाबा वर्षा कर देते हैं, संगम होने कारण उन्होंने शिव के बदले कृष्ण का नाम लिख दिया क्योंकि वर्षा शिव ने दिया कृष्ण को उनको शिव तो दिखाई दिया नहीं क्योंकि उसका तो शरीर है नहीं उनको दिखाई दिया कृष्ण को उनने कृष्ण का नाम लिख दिया अब तुम जानते हो जगत अंबा ही लक्ष्मी बनती है और लक्ष्मी ही 84 जनम ले जगत अंबा बनती है ये ब्रह्मा ये है ब्रह्मा का कुल सो फिर बनता है देवी कुल पहले ब्रह्मा का कुल बनेगा फिर क्या बनेगा देवी का कुल बनेगा फिर 84 जनम लेते हैं तो अंट में आकर शुद्र कुल के बनते हैं कितनी अच्छी अच्छी बाते हैं धारना नहीं होती हैं तो कहेंगे डल है बुद्धू है ऐसे बहुत स एंटरस है जो आप पे ही कलास्ट ला सकते हैं Godfather कहते हैं तेज बुद्धी स्टूडेंट बनो सर्विसेबल बच्चों को कितना याद करते हैं बुलाते हैं बाप भी ऐसे बच्चों को याद करते हैं सकूल में कोई तेज कोई डाव तो होते ही है तो सब बच्चे हैं तो सब बच्चे पर तो किनों को इतने पाप किये हुए हैं जो पुन्या आत्मा बनने सकते हैं घड़ी घड़ी गिर पड़ते हैं कितनी गुप्त खुशी रहने चाहिए अंधों की लाथी तो सिर्फ बाबा ही है और कोई हो ना सके ए प्रभू अंधों की लाथी तू ही है या हर एक की इन्वीज्वल दवाई की जाती है अर एक को अलग-अलग बिमारी है अलग-अलग दवाई है और दवाई एक ही है अल्ग लग दो भई है एक ही मन मना भाव का injection ले रखा है माम एक कम याद करो जिनके पास जिन के पास जिन नहीं जिनकी आखे नहीं हैं खाल्युक की रात में शिव बाबा आते हैं क्रिश्न रात्री कृष्ण रात्री कहते हैं तो शिव की भी रात्री है उनकी रात्री कौन सी है तुम जानते हो क्या जानते हो कल्युक के अंत और सत्युक के आदी को ही रात्री कहा जाता है जब कल्युक का अंत होने वाला हो और सत्युक की आदी होने वाला हो तब परमात्मा आते हैं भक्ती मारक के धक्के खाकर सब तंग हो गए या तो तुम जानते हो कल्युक के अंत और सत्युक के आदी में या तो कहते हैं परमात्मा बेयंत है या तो कहते हैं हम ही परमात्मा है कितना समझाया जाता है कोई को सर्विस का बहुत शौक सर्विस का बहुत शौक रहता है बाबा को भी शौक है परन्तु बाबा कहा जाए ये ला नहीं ये ला सन शोज फादर बच्चे तो देर हैं देर आते भी रहेंगे चू में बाहर बैठ जाएंगे पोप आया कितने मुनशे गए ये तो सभी का बाब है ये तो सभी का बाब है पोप को भी सदगती देने वाला है सची सची अशीर वाद देने वाला बाब ही है बीके को तो सब को ब्लेसिंग देनी है ब्रमा कुमार ब्रमा कुमारियों ने सब को ब्लेसिंग देनी है ना समझने के कारण वहे समझते हैं हम ब्लेसिंग करते हैं यहां तो आते हैं देखा जाता है आशीर वाद लेने का लाइक है वा नहीं परम पिता परम आत्मा की बुद्धी में जो है वे किस की भी बुद्धी में नहीं है बाप कहते हैं ये आए हैं आए तो हम इनको मुक्ती जीवन मुक्ती दें मुनुष्य से देवता बनाए स्वर्ग का सैपलिंग लगना तो है हम समझ जाएंगे ये किस परकार का सैपलिंग लग रहा है तुम भी ऐसे समझो कोई आए तो मुक्ती जीवन मुक्ती दें कहते हैं हमको मुक्ती चाहिए अच्छा मुक्ती धाम को याद करेंगे तो मुक्ती मिल जाएगे बाप को याद करो तो अंत मति सोगती हो जाएगे बस और कुछ चाहिए अच्छा मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते दालना के लिए मुख्य सार नमबर एक कम से कम आठ घंटा इस याद की सर्विस में रहना है एकटे रहते हुए भी और संग तोड एक संग जोडने की मेनत करनी है तेज बुद्धी स्टूडेंट बनना है डल हैड नहीं बाप समान अंदों की लाठी बन सब को मुक्ती जीवन मुक्ती का रास्ता बताना है वादान अल्पकाल के सहारे के किनारों को छोड़ बाप को सहारा बनाने वाले यथार्थ पुरशार्थी भव यतार्थ पुरिशारती भव अल्पकाल के आधारों का सहारा जिसको किनारा बना कर रखा है ये अल्पकाल के सहारे के किनारे अभी छोड़ दो जब तक ये किनारे हैं तो सदा बाप का सहारा अनभव नहीं हो सकता और बाप का सहारा नहीं है इसलिए हद के किनारे को सहारा बना दो हद के किनारों को सहारा बना लेते हो अल्पकाल की बाते धुक्खे बाज हैं इसलिए समय की तीवर गतिक को देख अब इन किनारों से तीवर उडान कर सेकिन में क्रोस करो तब कहेंगे यतार्त उर्शारत्थी स्लोगन है कार्म और योग कार्म और योग का बैलेंस रखना ही सफल कर्म योगी बनना है अच्छा विस्तार से जानने के लिए विष्व के 140 देशों में प्रजा पिता ब्रह्मा कुमारी इश्वर ये विष्व विद्या लेके किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें या 9213106986 पर केवल टेलिग्राम करें ओ नहीं ओम शाक्ति